क्या व्हाट्सएप इस्तेमाल करना अब खतरे से खाली नहीं है? क्या व्हाट्सएप हमारी और आप प्राइवेसी से खिलवाड़ कर रहा है? इन्हीं तमाम मसलों पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मिनी रानी शर्मा है। मिनी रानी शर्मा आईआईटी कानपुर से और फिर बीआईटी मेसरा और मुंबई से इंजीनियरिंग की पढ़ाई की हैं और साइबर एक्सपर्ट मानी जाती हैं। यह सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि हमारी और आपकी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बन चुका व्हाट्सएप ने एक नया पॉलिसी बनाया है। ये जो हमारे हाथ में पॉलिसी है, करीब पंद्रह पन्ने का इंग्लिश में लिखा हुआ ये पॉलिसी हम और आप बेहतर तरीके से नहीं समझ सकते हैं। यही समझने के लिए हमारे साथ आज मिनी रानी शर्मा है। मिनी जी बताइएगा, क्या सचमुच में अब व्हाट्सएप इस्तेमाल करना खतरे से खाली नहीं?
जी बिल्कुल। अ, सबसे पहले तो ये है कि व्हाट्सएप के आज हमारे इतने ज़्यादा हम उसे यूज़ करते हैं कि इसका वैकल्पिक ढूंढना हमारे लिए एक सबसे बड़ी चुनौती होगी, क्योंकि हम खुद तो चले जाएंगे सिग्नल में, लेकिन बाकी लोगों को सिग्नल में लाना एक बड़ा चैलेंज होगा। और अब क्योंकि व्हाट्सएप हमारे इतने रूट्स में घुस चुका है कि कहीं ना कहीं ये हमारा डेली लाइफ का एक यूज़ यूज़ करने वाला कमोडिटी बन चुका है। लेकिन जो इनकी जो नई पॉलिसी आई है फोर्थ जैन को, वो काफ़ी उस पर आपको चिंता करनी चाहिए, क्योंकि इसमें एक तरह से वो आपके बारे में सारा डिटेल्स ले रहे हैं। वो आपका फ़ोन का मॉडल ले रहे हैं, कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम ले रहे हैं, कितना सिग्नल स्ट्रेंथ है, आप कितना डेटा यूजेस करते हैं, कितना आप व्हाट्सएप में किससे कितना चैट करते हैं, ये सारा डेटा वो कैप्चर कर रही है। साथ ही अगर आप किसी बिज़नेस व्हाट्सएप ग्रुप में मैसेज करते हैं तो उन्होंने डिक्लेयर किया है सीधा कि अगर आप बिज़नेस व्हाट्सएप ग्रुप में मैसेज करते हैं तो आपका डेटा यूज़ किया जा सकता है, जो कि पहले भी संभव ही था। स्क्रीनशॉट्स लेके कोई भी आपके मैसेजेस को कैप्चर कर ही सकता है।
मतलब सिर्फ बिजनेस व्हाट्सएप ग्रुप या किसी भी व्हाट्सएप ग्रुप से?
जो मैसेजेस हैं हमारे व्हाट्सएप जनरल में वो अभी भी इनक्रिप्टेड हैं, जो भी डेटा है वो इनक्रिप्टेड है, जो डेटा, लेकिन एक इसमें ये भी एक कैच है कि जब आप डेटा किसी और व्यक्ति को भेजते हैं और मान लीजिए वो ऑनलाइन नहीं है, तो वो डेटा आपका व्हाट्सएप के सर्वर पे तीस दिनों तक स्टोर रहता है। तो अब उनका ये कहना है कि अगर आप मेरा सर्विसेज यूज़ करते हैं तो आपके डेटा पे मेरा अधिकार है, या तो आप मेरा पॉलिसी यूज़ एक्सेप्ट कीजिए या तो आप क्विट कीजिए। तो ये आपके ऊपर है कि आप व्हाट्सएप को किसके लिए यूज़ करते हैं। अगर आप सिंपली आप एंटरटेनमेंट के लिए यूज़ करते हैं तो मेरा सुझाव यही होगा कि अगर आप सेंसिटिव डेटा है तो उसे कृपया व्हाट्सएप पे शेयर ना करें, हालांकि वो एनक्रिप्टेड रहेगा।
अगर आम आदमी की भाषा में समझे तो हम लोग क्या एक दूसरे से जो बातें करते हैं, अब जो नई पॉलिसी आई है उसके अनुसार तस्वीरें साझा करते हैं, ये सब क्या व्हाट्सएप अपने डेटा में रख सकता है ऑफिशियली?
नहीं, वो अभी भी आपका इनक्रिप्टेड रहेगा। जो अभी आप चैट्स करेंगे, फोटोग्राफ शेयर करेंगे, वो एनक्रिप्टेड है,
तो फिर क्या मतलब कैसे आप कह सकते हैं कि अब प्राइवेसी से खिला?
क्योंकि वो आपको लोकेशन कैप्चर कर रहा है। आप कितने देर ऑनलाइन रहते हैं ये उसको पता है, आप किस किस कॉन्टैक्ट से कितना चैट करते हो उसको पता है। उसका ये भी कहना है कि अगर जो आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट है उसको हम यूज़ करेंगे, लेकिन अगर आप कोई मान लीजिए कोई लिंक शेयर करते हैं, जैसे मैंने कोई एक लिंक शेयर किया आपको कि ये बहुत ही बढ़िया मोबाइल फ़ोन आया है, तो वो उस लिंक को उसको कैप्चर करेगी और उसको यूज़ करेगी मोनेटाइजेशन के लिए। मतलब नेक्स्ट टाइम जब आप फेसबुक पे जाएंगे तो आपको सिमिलर एड्स दिखेंगे,
अच्छा, उस लिंक का इस्तेमाल कैसे हो सकता है?
क्योंकि वो आपका डेटा नहीं है ना, मैसेज नहीं है, लिंक है, तो उसके डेटा से वो अपना यूज़ करेगा उसको।
जैसे कि हम लोगों के The Followup के कई व्हाट्सएप ग्रुप हैं जिससे हम लोग खबरों का आदान प्रदान करते हैं, the Followup dot in, और फिर खबर जो रहती है वो जाता है। तो क्या इसका इस्तेमाल फेसबुक ये व्हाट्सएप कैसे कर सकता
ये अगर आपका सिंपल चैट जा रहा है तो वो उसको इनक्रिप्टेड जाएगा, लेकिन अगर आप वो लिंक वो देख, हाँ लिंक जा रहा है तो आपके लिए तो अच्छा है कि आपका अगर प्रमोशन हो रहा है, अगर
है? लिंक जा रहा है वो कोई वो कैसे कैसे इस्तेमाल करेगा, मैं वो जानना।
क्योंकि देखिए डेटा जो भी है, अगर डेटा आप शेयर कर रहे हैं कुछ व्हाट्सएप पे, तो वो व्हाट्सएप अपने माध्यम से ही ना शेयर करेगा, वो कहीं ना कहीं तो स्टोर करेगा, इंटरमीडिएरी और फिर ही जाएगा। जब उसे पता चलता है कि ये लिंक है तो वो उसे मोनेटाइजेशन के लिए वो यूज़ करेगा। उन्होंने पॉलिसी में ऐसा लिखा है।
मतलब अभी जो ये प-, दस पंद्रह पन्ने की जो पॉलिसी है खास करके इंडिया को लेकर, तो उसमें सिर्फ ये बात है कि फ़ोटो, चैट, ये वो डेटा नहीं रखेगा, इसके अलावा लिंक और तमाम जो डेटा है वो करेगा।
जी जी, वो करेगा और प्लस आपके कॉन्टैक्ट्स को यूज़ करेगा, आपके डिवाइस का जो मॉडल है उसको यूज़ करेगा, आप कितने देर व्हाट्सएप पे किससे चैट करते हो वो डेटा यूज़ करेगा, मेटा डेटा मतलब वो स्टोर करेगा। तो आपके पास एक बेटर ऑप्शन है, सिग्नल पे आप जा सकते हैं, वो आपका मेटा डेटा भी एनक्रिप्ट करके भेजता है और ना ही उसमें कोई आपका स्टोरेज का आपको टेंशन है। क्योंकि
नहीं, नहीं, एक आप एक साइबर एक्सपर्ट के तौर पे क्या ये लोगों को सलाह देना चाहेंगे कि अब व्हाट्सएप यूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए?
मेरे हिसाब से तो यही सलाह रहेगा कि अब नहीं यूज़ करना चाहिए, क्योंकि पहले था अगर वो चोरी से कोई डेटा यूज करता भी था यूज़, तो आप उसको क्लेम कर सकते हैं, लेकिन अब तो उन्होंने आपको ओपनली बता दिया है कि हम आपका डेटा यूज़ कर रहे हैं, फिर भी आप यूज़ कर रहे हैं, तो कल को आप उसको उनको चैलेंज नहीं कर सकते कि आपने मेरा डेटा क्यों शेयर किया।
लेकिन जिस तरह से व्हाट्सएप अब हमारी और आपकी या गांव तक एकदम वो रूट में चला गया है, ऑफिस से लेकर शहर, गांव, मोहल्ला, फैमिली के व्हाट्सएप ग्रुप बने हैं, उसमें पर्सनल फोटो शेयर होते हैं, तो अचानक से ये कैसे बदला जा सकता है?
जी जी जी
क्या लगता है कि संभव है?
नहीं, it will take lot of time, बहुत काफ़ी समय लगेगा। और जब हम बात करते हैं, जैसे अभी मैंने सिग्नल कहा, लेकिन सिग्नल भी अपना पॉलिसी चेंज कर रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं जब तक कस्टमर्स नहीं आते हैं तो कंपनीज़ को रहता है कस्टमर को कैसे रिझा के अपने पास लाना है। लेकिन जैसे ही कस्टमर, जैसे व्हाट्सएप व्हाट्सएप का मकसद ही था कि एक सिक्योर प्राइवेट एनक्रिप्टेड मैसेज देना पब्लिक को, इसका यही था, लेकिन ये अपने मैंडेट से भटक चुकी है। अब इसने पूरे तरह से मोनेटाइजेशन के और बढ़ चुका है। तो आ, हमने मैंने सिग्नल को इसीलिए कहा क्योंकि ये ओपन सोर्स ऐप है। इस
अच्छा, आप सलाह दे रही हैं कि व्हाट्सएप छोड़ के आप सिग्नल ऐप यूज़ कर सकते हैं।
फ़िलहाल तो जो उसका टर्म्स कंडीशन है और वो ओपन सोर्स है। अभी टेलीग्राम भी, टेलीग्राम ओपन सोर्स नहीं है, लेकिन आपका ये सिग्नल जो है वो ओपन सोर्स है।
टेलीग्राम और कई जैसे ऐप हैं, वो, वो ओपन सोर्स क्या होता है?
ओपन सोर्स मतलब ये होता है कि जो कम्युनिटी है कोडिंग अपना उसको चेंज कर सकती है, मतलब मिल के कोड बनता है, ठीक है। अगर आपका जो भी कोड है सिग्नल का, वो सॉफ्टवेयर मतलब क्या होता है, कोडिंग।
नहीं, नहीं समझ पा रहे।
जो आप व्हाट्सएप क्या है उसको लिखने के लिए, एप्लीकेशन लिखने के लिए प्रोग्रामिंग करना पड़ता है। तो जो प्रोग्रामिंग का सोर्स कोड होता है, मतलब क्या प्रोग्राम में लिखा गया है, जैसे हम अगर बोलते हैं कि एक हेलो प्रिंट करो, तो सॉफ्टवेयर में हमें कोड डालना पड़ता है, print F double quotes hello. तो वो कोड जो है वो पब्लिक देख सकती है। तो जब आप कोड देख सकते हैं, इसका मतलब आप श्योर हैं कि उसमें कोई गलत नहीं हो रहा है।
इसी को ओपन सोर्स, ये सिग्नल में है, टेलीग्राम में नहीं है, व्हाट्सएप में भी नहीं है।
ओपन सोर्स बोलते हैं जो नहीं, तो ये आपका ओपन सोर्स है, यही इसका एक बहुत बड़ा बेनिफिट है। और इसमें है कि आपका जो मेटा डेटा है वो भी एनक्रिप्टेड रहता है, और प्लस ये कहीं सर्वर पे स्टोर नहीं होता है डेटा। जो भी डेटा स्टोर होगा वो आपके लोकली मोबाइल फ़ोन पे होगा।
अच्छा, सिग्नल ऐप क्या ये इंडिया का ऐप?
नहीं, ये भी इंडियन नहीं है। इंडियन ऐप है, स्नीक्स है, हाइक है, लेकिन उसमें भी जैसे मैंने स्नीकर्स का पढ़ा तो उसमें भी आपका है बहुत सारा परमिशंस माँगता है, तो मैं उसे भी एडवाइस नहीं करूँगी क्योंकि वो काफ़ी सारा आपसे परमिशंस मांग रहा है, आपके एसडी डिवाइस का परमिशन मांग रहा है, लोकेशन का मांग रहा है। तो अभी फ़िलहाल फॉर द टाइम बीइंग मुझे लगता है व्हाट्सएप भी अपने पॉलिसी को शायद कुछ नरम करे, क्योंकि काफ़ी इसका विरोध हो रहा है, तो शायद हम इसका असर देखें कि वो अपने पॉलिसी में कुछ नरमाहट लाए।
अच्छा, व्हाट्सएप अपने पॉलिसी में बदलाव करे या नहीं करे, उससे पहले क्या सरकारी स्तर पर इस पर कुछ विचार हो रहा है, ये आप जानने की कोशिश की? क्या सरकार की तरफ से कोई ऐसे नियम कानून है कि व्हाट्सएप हमारी प्राइवेसी से खिलवाड़ न करे?
और इंडिया में आईटी एक्ट है और उसके अलावा है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स 2011, लेकिन उसमें ज़्यादा डेटा प्राइवेसी के ऊपर बात नहीं की गई है। हमारे पास है पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल 2019 जो कि अभी पास होना बाकी है, जिसके मद्देनज़र ट्विटर, फेसबुक और कई अन्य इंपॉर्टेंट कंपनीज़ के सीईओ को बुलाया गया था वार्तालाप के लिए, और इंडिया ने उनसे कहा था कि आप अपना डेटा सेंटर इंडिया में खोलिए, पर उन्होंने मना कर दिया, कहा कि नहीं, मेरा डेटा इंडिया में सिक्योर नहीं रहेगा, क्योंकि जब इंडिया में कंपनी का डेटा सेंटर ही नहीं है तो इंडियन गवर्नमेंट के पास ज़्यादा कंट्रोल रह नहीं जाता है। और जब उन्होंने पॉलिसी अगर बना दिया है तो गवर्नमेंट कल को बोल भी नहीं सकती है, क्योंकि उन्होंने तो पहले ही कहा था कि आप यूज़ करो या तो क्विट करो। तो ये थोड़ा एक बड़ा चैलेंज है।
और क्योंकि ये हमारे जुरिस्डिक्शन, लीगल जुरिस्डिक्शन में भी नहीं आती है, it's not an Indian company, तो ये एक चैलेंज है।
तो क्या लगता है कि सरकारी स्तर पर इस पर विचार करना चाहिए, क्योंकि कई ऑफिसेज़ के व्हाट्सएप में ग्रुप चलते हैं, यहाँ तक कि ऑफिस के तो अटेंडेंस भी व्हाट्सएप पर कई जगह बनने लगे हैं, कई ऑफिस के फाइल, मीटिंग के डेट, मीटिंग के निर्णय सब चीज़ शेयर होने लगे हैं, तो सरकार को इस स्तर पर भी सोचना चाहिए।
बिल्कुल, जैसे हम लोगों ने पर्सनली तो अभी बंद कर दिया है यूज़ करना, हम लोग we are switching over to other channels, लेकिन ये
ये चाहिए, इन्होंने हम लोगों कहा इसीलिए लगाइए दूसरा, ठीक है। मिनी रानी शर्मा ने जिस तरह से कहा कि इन लोगों ने स्विच करना शुरू कर दिया है, यानी व्हाट्सअप छोड़ के अब दूसरा ऐप शुरू कर रहे हैं। उससे पहले हम बता दें, मिनी रानी शर्मा पंचायती राज विभाग में प्रोजेक्ट मैनेजर भी हैं। तो आप लोग मतलब सरकारी स्तर पर या फिर पर्सनल तौर पर ये कर रही हैं कि नहीं?
जैसे व्हाट्सएप ग्रुप कभी सरकारी स्तर पे तो यूज़ होता नहीं था, तो बस
हाँ, लेकिन फिर भी संदेश के आदान प्रदान या
जी बिल्कुल, हाँ, उसमें हम लोगों ने चेंज कर दिया।
अच्छा, अब नहीं यूज़ कर रहे।
नहीं,
अच्छा, अच्छा, ये जो तमाम अभी जो पॉलिसी आए हैं, इससे पहले जो व्हाट्सएप में तमाम नियम थे, तो क्या अब उससे पहले कोई चोरी नहीं होती?
देखिए, एक होता है बता के और एक है कि चुरा के। तो आमतौर पे जो भी कंपनीज है, जैसे कि आपको हमेशा कॉल आता होगा कि आपकी कॉल गुणवत्ता के बेहतरीन करने के लिए रिकॉर्ड की जा सकती है, कॉल सेंटर से जो आता है।
कॉल सेंटर से।
तो जाहिर सी बात है, एक चीज़ हम लोगों को समझ जाना चाहिए, चाहे वो व्हाट्सएप हो या सिग्नल हो या टेलीग्राम हो या फेसबुक हो, जो भी हो, ये सारे सॉफ्टवेयर हैं। और डेटा जब भी मूव होगा, एक जगह से दूसरे जगह जाएगा, तो डेटा मूव हो रहा है तो उसे एक चैनल चाहिए, तो वो डेटा बहुत जगह स्टोर होता है और उसमें बहुत सारे थर्ड पार्टीज़ होते हैं। जैसे आजकल क्लाउड सर्विसेज है ना, तो बहुत सारे पार्टीज़ इन्वॉल्व रहते हैं। तो डेटा जो इन्होंने पॉलिसी किया है, एक तरह से तो ये अगर उनके एंगल से मैं देखूं तो उन्होंने कुछ गलत नहीं कहा है, क्योंकि डेटा अगर उनका थर्ड पार्टी है, कोई डेटा उनके पास जाता है तो वो स्टोर होता है अगर, तो कहीं ना कहीं उनका कंट्रोल भी थोड़ा वहाँ कम हो जाता है, क्योंकि अब वो थर्ड पार्टी के पास चला गया है, उनके साथ कुछ अलग उनका कॉन्ट्रैक्ट होगा। फिर बात आती है कि एनक्रिप्शन की। डेटा एनक्रिप्टेड तो अभी भी है व्हाट्सएप आपका, लेकिन डेटा स्टोर तो बहुत जगह हो रहा है। और कहीं ना कहीं इसका, मैं तो कहूँगी कोरोना का ही ये इम्पैक्ट है कि कहीं ना कहीं फाइनेंशियल क्राइसिस में सब लोग आ गए हैं, तो इनका भी एक रेवेन्यू जनरेशन के लिए इन्होंने एक और पॉलिसी में एक मॉडिफिकेशन किया है कि हम आपका डेटा यूज़र्स को यूज़ करेंगे। सो ये सारी कारण है इसका पॉलिसी चेंज का।
अच्छा, ये अभी जो हम लोग व्हाट्सएप यूज कर रहे हैं, ये क्या पॉलिसी लागू हो गया है या फिर अभी होने वाला?
फोर्थ को ये इन्होंने अपडेट किया है, एट्थ फेब तक उन्होंने लागू नहीं किया है। अगर
मतलब चार जनवरी को ये अप्लाई किए हैं और आठ फरवरी से लागू होगा।
हाँ, इन्होंने चेंज किया जी, आठ फरवरी से अगर आपने एक्सेप्ट नहीं किया, शायद आप लोगों को भी आया, मुझे आया था फिफ्थ को मैसेज कि नया मेरा पॉलिसी चेंज हुआ है।
ये क्या नोटिफिकेशन आता है व्हाट्सएप
जी, वो आपको ऐप नोटिफाई करेगा। वो आप हो सकता है आपको समझ भी ना आए, आप ऐसे ही एग्री ओके कर दें।
कैसे समझेगा लोग ये?
वो आपको एक नोटिफिकेशन आया होगा, शायद आप आपको ने अपडेट नहीं किया होगा, शायद आपको नहीं आया होगा, लेकिन सभी को आपको फोर्थ से आना चालू हो गया है मैसेज।
इसका मतलब कि व्हाट्सएप पर अब जो भी नोटिफिकेशन या इन्फॉर्मेशन आए और उसमें अगर एग्री डिसएग्री का ऑप्शन आए तो उसे ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है।
बिल्कुल, आपको वो पॉलिसी जो आपने अभी बताया, दिखाया, उसको आप पढ़ सकते हैं, इट्स अप टू यू. अगर आपको लगता है कि वैसा कुछ है नहीं मुझे शेयर करने में आपत्ति, तो आप कर सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं we have a right to privacy. Article 21 हमें ये प्रोवाइड करता है right to live, right to privacy, जिसके तहत आप फ्री हैं अपना प्राइवेट लाइफ जीने का, और कोई आपके उस प्राइवेट लाइफ में अगर इन्फ्रिंज करे तो उसके लिए कानून है इंडिया में। लेकिन ये व्हाट्सएप ग्रुप जो है वो हमारे इंडियन कंपनी नहीं है, लेकिन क्योंकि वो यहाँ बिजनेस चला रही है तो इसीलिए उन्होंने पॉलिसी तो एक दे दी है और आप एग्री कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं टेक्निकली लीगली भी वो सेफ है। अब अब पूरा ओनस मेरे पे है, मतलब यूज़र पे आ गया है पूरा ओनस, जवाबदेही पूरा यूज़र पे है कि भाई आपने एक्सेप्ट किया, आपके पास पूरा फ्रीडम था, आप एक्सेप्ट नहीं करते।
अच्छा।
तो
अच्छा अच्छा कई लोगों के मन में ये भी सवाल है कि हर रात दो बजे जो व्हाट्सएप एक बैकअप लेता है तो क्या पहले से जो तमाम चैटें थी हम लोग किसी से बात करते थे वो सब भी बैकअप में रहता था?
जो आपका बैकअप ऑप्शन रहता है ना, वो आपका फिर थर्ड पार्टी इसमें घुस जाती है। जैसे आप अगर बैकअप लेते हैं तो आपसे पूछता है किस ईमेल एड्रेस पे आप सेव करना चाहते हैं, तो वो आपका फिर जीमेल में या फिर आप कहाँ आप डाल रहे हैं ऑप्शन, तो वो उस पर्टिकुलर मेल में वो सारा आपका डेटा बैकअप हो जाता है, ताकि अगर मान लीजिए आप री इंस्टॉल कर रहे हैं अपना फ़ोन को या दूसरे फ़ोन पे इंस्टॉल करें तो वो सारा डेटा वहाँ से वो डाउनलोड कर सके। तो वो डेटा आपका लोकली स्टोर्ड होता है आपके ईमेल सर्वर्स पे।
तो मतलब कि आप अगर बचना चाहते हैं अपनी प्राइवेसी किसी को नहीं देना चाहते हैं तो व्हाट्सएप का इस्तेमाल नहीं करें एक लाइन में आप यही कहना चाहते हैं।
आप अपने सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन तो मत ही शेयर करें। एंटरटेनमेंट है आपको करना कर सकते हैं, बट प्राइवेसी जो आपका बिजनेस डील्स है या आपका कोई सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है उसे तो आप ना ही शेयर करें तो अच्छा है।
अब तो पूरा बिजनेस मॉडल ही व्हाट्सएप से ही बन गया है लगा
तो बिजनेस मॉडल का उन्होंने और अलग से ही उनका है टर्म्स कंडीशन की जो भी आप बिजनेस डेटा में डाले वो शेयर होगा, तो वो एक्सटेंसिवली शेयर होगा, ये पॉलिसी में उनका लिखा हुआ है।
अच्छा। मतलब वो इस्तेमाल कर सकते हैं इसका कहीं और इसका नुकसान होगा हम लोगों को कि उसको सिर्फ़ फ़ायदा होगा।
जी बिल्कुल। देखिए ये ज़्यादा नुकसानदेह मैं नहीं बोलूँगी ज़्यादा, क्योंकि देखिए इससे भी ज़्यादा नुकसानदेह आपका टिकटॉक था, पबजी था, जो कि आपका बहुत सारा डेटा आपका चुराता था बिना बताए, ठीक है। लेकिन ये है कि क्योंकि फेसबुक का आप देखिए या फिर जो भी आप ट्विटर का देखिए, इनका सिक्योरिटी स्टैंडर्ड्स हाई रहता है। तो जो भी ये कर रहे हैं ये पॉलिसी लेवल में ला के कर रहे हैं, मतलब जो वो कर रहे हैं वो एक लीगल फ्रेमवर्क में आके कर रहे हैं। तो ये है कि इनका ज़्यादा फोकस मोनेटाइजेशन पे है, वो आपको ज़्यादा हार्म नहीं पहुंचाना चाह रहे हैं, क्योंकि अभी भी आपका डेटा जो जा रहा है वो एनक्रिप्टेड होके ही जा रहा है। इनका मकसद है मोनेटाइजेशन, जो हमेशा फेसबुक का रहा है। लेकिन बात यही उठती है ना कि जैसे यूएस से सीनेटर ने पूछा था फेसबुक सीईओ से कि क्या आप किसी को बताएंगे कि आप लास्ट नाइट किस होटल में ठहरे थे, मेन्यू में क्या खाया था, तो यूएस सेनेटर ग्रिल कर सकते हैं फेसबुक ट्विटर कंपनी को, क्योंकि दे ओन that. लेकिन हम नहीं कर सकते वो काम, क्योंकि वो हमारे जुरिस्डिक्शन में आता ही नहीं है। तो कंपनी का मेन तो मोटो मोनेटाइजेशन है इनका, इनका ज़्यादा हार्म मोनेटाइजेशन मतलब वो डेटा से पैसा बनाना।
मोनेटाइजेशन क्या होता है?
आज के डेट में जैसे आप एक चीज़ खरीदिएगा, आपको ढेरों ऑप्शन आने लगते हैं वही चीज़ खरीदने का, तो इससे क्या करेगा वो एनालाइज करके, आपका बिहेवियर एनालिसिस करके वो उसको वो सेल करेगा कि जानेगा अच्छा इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में यहाँ पे ज़्यादा चर्चा होती है, तो ये टॉपिक यहाँ पे अभी इस कमोडिटी का हम अच्छा सेल कर सकते हैं इस पर्टिकुलर एरिया में। तो इस तरह से वो डेटा को मोनेटाइज कर सकते हैं।
अच्छा, फेसबुक और व्हाट्सएप दोनों के मालिक अब एक ही हो गए हैं, तो क्या फेसबुक पर भी ये नियम लागू है?
बिल्कुल, उन्होंने तो पॉलिसी में क्लियरली लिखा है,
अच्छा, इसमें लिखा हुआ है कि फेसबुक पर का भी डाटा,
लिखा हुआ बिल्कुल। इन्होंने कहा है कि जो इनका डेटा है वो फेसबुक यूज़ करेगा और उनकी जो और भी एसोसिएट कंपनीज है वो यूज़ करेगा। जो भी पॉलिसी, इस पॉलिसी के तहत व्हाट्सएप से जो भी डेटा व्हाट्सएप कंपनी को मिलती है, क्योंकि ये उसकी मदर कंपनी फेसबुक है, तो उसको देगा, और और भी कोई एसोसिएट कंपनी से तो उसको देगा, क्लियरली लिखा हुआ है।
तो फेसबुक से इस्तेमाल करना भी क्या प्राइवेसी से खिलवाड़ करना है?
फेसबुक के तो चर्चे हमेशा ही रहे, होती ही रहती है वो तो, उसके लिए काफ़ी क्लास भी हुआ है फेसबुक का, तो जिसके कारण उन्होंने काफ़ी चेंजेस भी लाया अपना कोडिंग में।
होती ही रहती है।
प्रॉब्लम बस ये है कि हम ग्रिल नहीं कर सकते इन कंपनीज़ को, जैसे यूएस कंपनी के सेनेटर्स कर सकते हैं, इंडिया ग्रिल नहीं कर सकती है इन कंपनीज़ को, क्योंकि वो हमारे जुरिस्डिक्शन में ही नहीं है। तो हमें हमेशा, मैं तो यूथ को मोटिवेट करती हूँ, जितने भी हमारे यूथ हैं इंडियन, वो वो इस सब में आए, प्रोग्रामिंग सेक्टर में आए, ऐप्स बनाए और let's have something for our own.
अच्छा, मतलब आत्मनिर्भर बने, लोकल वोकल जिस तरह से।
आत्मनिर्भर, बिल्कुल बिल्कुल लोकल। हम मतलब ये तो मैं काफ़ी समय से एडवोकेट करती हूँ इस चीज़ को कि हमें अपना खुद का रखना चाहिए। जैसे आप चाइना देखिए, वहाँ पे आप फेसबुक, यूट्यूब ये सब नहीं, उनका अपना खुद का है। ऐसा कुछ हमें भी करना चाहिए, लेकिन इंडिया में हमें थोड़ा सा मतलब पेशेंस कम है थोड़ा हमें।
लेकिन इसके लिए सरकार ई स्तर पर भी तो कुछ होना चाहिए।
सरकार को
अब प्रधानमंत्री तो मार्क जुकरबर्ग के साथ जाके बातचीत करते हैं, तो यहाँ के लोगों को तो कैसे मोटिवेशन मिलेगा?
है एक्चुअली ये पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल 2019 में ही हो जाती, लेकिन फिर उसको जब लोकसभा में लाया गया तो उसमें कुछ क्वेरीज हुई, तो फिर कमेटी का गठन हुआ। तो वही बात है कि काफ़ी लेंथी खिंच गया, नहीं तो ये अब तक ये हमारा ये बिल आ चुका होता, पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल, जिसके बाद आपका पर्सनल डेटा और ज़्यादा प्रोटेक्टेड होगा। जैसे हम बात कर रहे हैं कि कितने देर हम ऑनलाइन रहते हैं, मैं फ़ोन कौन सा यूज़ करती हूँ, why should WhatsApp know all this things. अगर हम कस्टमर पॉइंट ऑफ व्यू, और जो उनका जस्टिफिकेशन, मैं उनसे भी सहमत हूँ, क्योंकि अगर वो मान लीजिए आप व्हाट्सएप पे का यूज़ कर रहे हैं और आप व्हाट्सएप पे यूज़ करके आप किसी अकाउंट को भेज रहे हैं पैसा, तो व्हाट्सएप को रखना तो पड़ेगा ये डेटाबेस कि भैया आपने किस कंपनी को, किस व्यक्ति को किस नंबर पे पैसा दिया था, कितना दिया था, क्योंकि कल को अगर फॉल्स क्लेम्स आए तो वो कैसे डिस्प्यूट रिजॉल्व होगा।
तो it's up to us how to go ahead.
तो बिल्कुल देखिए, ज़माना डिजिटल है और डिजिटल ज़माने में आटा से अधिक डाटा का चर्चा होता है और यही वजह है कि डाटा को लेकर हम और आप भी सेंसिटिव हों और सोचें कि हमारे प्राइवेसी से कोई खिलवाड़ ना कर सके, यानी कि हम किससे बात कर रहे हैं, हम अपनी तस्वीर किसके साथ साझा कर रहे हैं और उन तस्वीर, उन लिंक्स का कोई गलत इस्तेमाल ना कर ले, इसे लेकर गंभीरतापूर्वक सोचना होगा और इस गंभीरतापूर्वक से ही इस व्हाट्सएप के प्राइवेसी पॉलिसी को पढ़ना होगा और उसके बाद आप खुद तय करें कि इसे इस्तेमाल करना है या फिर नहीं। अपने सहयोगी विवेक आर्यन के साथ सनी सारद, the Followup, ranchi.